Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। दोस्तों Subscribe जरूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल लंबे, काले, घने और मजबूत हो, साथ ही यदि आपको बाल झड़ने की दिक्कत है, परेशानी है, तो आज के इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। आज के इस वीडियो में बहुत ही इजी और बहुत ही ज़बरदस्त homeremedy आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपके बालों में जो भी परेशानी है बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। चलिए फटाफट से देख लेते हैं कि इस रेमेडी को बनाने के लिए किन इंग्रेडिएंट्स की हमें ज़रूरत लगने वाली है। इसके लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है कलौंजी। ये आपको मार्केट में किसी भी ग्रोसरी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। कलौंजी जो है हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। साथ ही दोस्तों ये हमारे हेयर फॉल को कम करती है, साथ ही जो गंजेपन की शिकायत है उसे भी ये दूर करती है। साथ ही में जो अगला इंग्रेडिएंट हम इसमें मिलाएंगे वो है फेनुग्रीक सीड्स यानी कि मेथी के दाने। मेथी के दाने भी आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में आसानी से मिल जाएंगे। मेथी के दाने हमारे हेयर ग्रोथ को प्रमोट करते हैं, साथ ही हमारे बालों में नेचुरल शाइन लाते हैं। मेथी के दानों में ऐसी ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। साथ ही जो हमारी स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम है वो भी बिल्कुल इससे दूर हो जाती है। अब एक पैन ले लीजिए, पैन में एक कटोरी के करीब आप पानी डाल दें। अब हम इसमें दो चम्मच कलौंजी और दो चम्मच मेथी के दाने डाल देंगे। अब इन दोनों ही चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से उबालना है गैस पर। कई लोगों को गंजेपन की शिकायत होती है, बॉल्ड पैचेस होते हैं, तो ऐसे केस में यदि आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके हेयर ग्रोथ को ये प्रमोट करता है, यानी कि इससे आपकी न्यू हेयर ग्रोथ आना स्टार्ट हो जाएगी। हमें इस पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। और साथ ही दोस्तों इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है, जो मेथी के दाने हैं, कलौंजी है, इसके सारे प्रॉपर्टीज़ इस पानी में आ जाएंगे। इसे आगे कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा बिना स्किप किए ज़रूर देखें। आप देखेंगे धीरे धीरे पानी का कलर जो है वो चेंज हो रहा है। करीब पाँच से सात मिनट उबालने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। इस रेमेडी के आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट्स मिलने वाले दोस्तों, और ख़ास बात यह कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इस रेमेडी को आप कम से कम हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर इस्तेमाल करें। इससे आपकी सारी समस्याएं हैं जो बालों की वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएंगी। आप देख सकते हैं कि पानी का कलर जो है पूरी तरीके से चेंज हो चुका है, तो गैस को यहाँ पे हम बंद कर देंगे। दोस्तों इस रेमेडी से आपके बालों में नई जान आएगी। इसके पानी को छान के आप एक बॉटल में भर दें। एक स्प्रे की बॉटल में बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है, तो स्प्रे की बॉटल में इस पानी को ठंडा होने के बाद आप भर दें। उसके बाद अप्लाई कैसे करना है वो मैं आगे इस वीडियो में आपको बताती हूँ। ये देखिए दोस्तों, तो मैंने एक स्प्रे की बॉटल में इस पानी को भर दिया है। साथ ही दोस्तों इसे आप अपने बालों पे आसानी से स्प्रे कर पाएंगे इस तरीके से।
तो इसीलिए मैंने एक स्प्रे की बॉटल ले ली है। अदरवाइज़ आप चाहें तो कॉटन बॉल की मदद से भी आप इसे अप्लाई अपने बालों पर, स्कैल्प पर कर सकते हैं। हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार ज़बरदस्त रिजल्ट्स के लिए इसे अपने बालों पर अप्लाई ज़रूर करें दोस्तों। साथ ही आपको बहुत ही बढ़िया इसके रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। आपके बालों में नेचुरल शाइन आएगी, आपके बाल टूटना झड़ना बंद हो जाएंगे। मेथी दाना और कलौंजी के सीड से जो भी हमारी डैंड्रफ की परेशानी है वो भी दूर हो जाती है। साथ ही किसी भी तरीके का इन्फेक्शन अगर है तो वो भी बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाता है। जब भी आपको हेयर वॉश करना है तो एक घंटे पहले आप इसे अपने बालों पर अप्लाई करें। उसके बाद आप अपने बालों को जैसे नॉर्मली वॉश करते हैं वैसे आप वॉश कर सकते हैं। तो आप भी ज़बरदस्त रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने वीडियो को, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। साथ ही मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको मेरी ये रेमेडी कैसी लगी।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।